अलेकुम शेक्साब मैं दुबज से उम्मद शफी अच्छा मैंने विल्डिंग की उजवाद विल्डिंग टायर किया है उसमें मेरा चार करोड रुप्रा लगा हुआ है और वो मैं किराय पे देने के लिए टायर किया अभी इसका चार साल हो गया अभी मैं इसका ज़कात का पैसा देओं या नहीं देओं ये अज़ात कीजिए प्लीश सवाल आपने देखा है इनका सवाल है कि इन्होंने कुछ बिल्डिंग बनाई है या कोई घर लिया है या अफलेट लिया है या किया लावालम कोई प्रॉपर्टी है इनकी जिसको इन्होंने किराय पे देने की निएस से हासिल किया है। इनकी कोई प्रोपर्टी है घर वगर जो किराए पे देने के लिए हसिल की है। तो कहते हैं कि उस पर जकात है कि नहीं तो देखें सबसे पहली बात ये जहर में रखें कि अगर आपको नमाजा है और आप जकात देना चाहते हैं तो गरचे आप पर जकात ना भी हो तो भी आप जकात देने के लिए पूशने की जरूरत नहीं है जब आप ना देना चाहें क वहां पे वह सवाल करें कि देना जरूइ के नहींए। ले sucka देल कुशाधा है, वो देना चाहता है तो पोछनी की जरूए content वह आप दे डालें वह आपका तजारत हो। कोई भी माल हो। कुछ देना चाहते हैं ऐनलला कि रहा में तो आप दे सकते हैं। सभी मुसलिम öek रहाय की रिवायत है कि आप फि dive एक और तीन मतलूब नहीं निए नए। तो अगर आप देना चाहते हैं तो आप दे सकते हैं कोई मसला नहीं है रही बात है कि यह जो आपने मकानात खरीदे हैं इसमें जकात है कि नियत तो अगर आपकी नियत यह है कि हमारे रहाईश के लिए मकानात होंगे हमारे बच्चों के लिए होंगे और जब तक इसमें कोई नहीं रहता है तब तक ये किराये पर होगा तो आपके किराये की जो रखमाएगी उसमें आप जकात देंगे लेकिन आपका कारोबार ही है आप फलेट का कारोबार करते हैं आपको जकात देना है और ऐसे ही आपने इसको इसे इदिये से लिया है कि ये कल को हमारी विरासत होगा हमारे बच्चों में हमारे इश्टारों में जाएगा और जब तक इसका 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 किराया आएगा इससे तो फिर जो किरायिस की जो रकम होगि उसमें जकात है माकान पे जकात में हैंगे लैकिन अगर आप तिज़ारत बिजनस करें माकानों का, घरों का, बिल् Unity Sachs तो फिर उम्वाले तेजारत के हैसे से उसका शमार होगा उसमें आपको जवात देना चाहिए उम्मेदे कि आपका जवा मिल गया होगा ऐसे ही और वीडियोज बनाने में हमारी मदद करें आई प्लस टीवी को जरूर डोनेट करें